इतिहास के पन्नों से इस कारेकर्म का आधार संकलन है विश्वश्नियता के लिए संदर्व ग्रण्थ का संपर्क करें नमस्कार आईए स्वागत है आपका लोक प्रिय इतिहास के पन्नों में आए देखे सोचे समझे सुने और मनन करे क्या कुछ हुआ इतिहास के पन्नों में दिनांक 11 जुलाई को क्योंकि आप तो जानते ही है इतिहास हमेशा अपने आपको दोहराता है 11 जुलाई सन 1533 में पोप क्लिमेंट सप्तम ने इंगलाइन के नरेश को समाज से बहिश्कृत किया सन 1890 में मराथी कादंबरीकार नारायन हरी आप्टे इनका जन्म हुआ सन 1912 में समाज सुधारक बहराम जी मलबारी इनका निधन हुआ सन 1920 में हिंदू विध्वार निती मत्ता इस पर सभाका आयोजन अमरावती में किया गया सन 1924 में आजी के दिन अमरावती में इलेक्ट्रिक कमपनी की स्थापना की गई सन 1930 में देश भक्त बापुजी अने इनकी अटक की गई सन 1933 में रेल मंत्री सुरेश प्रभू इनका जन्म हुआ सन 1966 में भारतिय फिल्मों के प्रतम नायक मास्टर विठल देशाई इनका निधन हुआ सन 1989 में अमरिका का स्काइलेब हिंद महासागर में गिरा सन 1994 में पुलिस महानिरेक्ष किरण बेदी को मेगा से पुरसकार प्राप्त हुआ सन 2003 में लेखक भिश्म सहनी इनका निधन हुआ सन 2006 में मुंबई की ट्रेनों में ब्लास्ट हुआ 11 जुलाई याने विश्व वस्ति दिन सन 1923 में हास्य अभी नित्री तुन-टुन याने के उमा देवी ये कभी पार्श्व गाई का भी रह चुकी है इनका जन्म हुआ अपसाना लिख रही हूँ अपसाना लिख रही हूँ दिले बेखरार का आँखों में रंग भर के तेरे इंकजार का अपसाना लिख रही हूँ इतिहास के पन्नों से इस कारेकर्म का आधार संकलन है विश्वशनियता के लिए संदर्व ग्रंथ का संपर्क करें